हेलो, सेकंड स्टांडर्ड, सबजेक्ट इंगलीज, क्वेस्टन 6 स्टार्ट करने वाले हैं, प्रिवेस वीडियो में हमने क्वेस्टन 5 मैच तक किया था, आज हम करेंगे क्वेस्टन 6, राइट आंसर इन 2 और 3 सेंटेंसिस, 2 या तो फिर 3 सेंटेंसिस में आपको आंसर इखने हैं, फॉस्ट, हाउ डु यू कीप योर्सेल्फ ड्राए इंद रेईब, आप अपने आपको बारिश के बारिश में कैसे ड्राइ रखते हूँ, हाउ डु यू कीप योर्सेल्फ ड्राइ इन द रेइब, केसे ट्राइ करते हो आप अपने आपको बारिश के दिनों में तो लिखोगे I use यानि कि मैं यूज करता हूँ अम्रेला और रैंकोट मैं यूज करता हूँ अम्रेला और और यानि कि या तो फिर या I use अम्रेला और रैंकोट टू Keep myself dry in the rain इधर तक आपको याद करना है I use अम्रेला और रैंकोट टू फिर keep वाला आएगा इधर से keep yourself तो keep इधर आपको पूछा है ना इसलिए your के बदले हम क्या लिख देंगे myself है ना question में आपको पूछ रहे हैं इसलिए लिखा है yourself अब आप answer दे रहे हो इसलिए आप लिखोगे myself we dry, dry in the rain I use अम्रेला और रैंकोट तो keep myself dry in the rain यानि कि मैं अम्रेला या तो फिर रैंकोट का यूज करता हूँ अपने आपको बारिश में dry रखने के लिए उसके बाद है second Do you like to play in water? क्या आपको पानी में खेलना पसंद है? Yes क्या लिखेंगे? Yes फिर ये जो मैंने किया है वो है कोमा Yes फिर ये छोटा सा ऐसा कोमा I like to play in water हाँ, मुझे पानी में खेलना पसंद है I like to play in water उसके बाद हम करेंगे third question Write what things live in water? Write यानि की लिखो What things live in water? पानी में कौन सी चीजे रहती है? क्या आपको पता है पानी में कौन कौन सी चीजे रहती है? बोलो तो fish, very good हम answer लिखते हैं Many things live in water पर एक fish तो नहीं रहती न? क्रोकोडाइल भी रहता है और भी कुछ रहते हैं tortoise whale, है न? बहुत सारी चीजे पानी में रहती है बहुत सारी यानि की many things many things live in water तो पानी में बहुत सारी चीजे रहती है like जैसे की frogs, fish, wells, crocodiles है न? E, T, C यानि की और भी बहुत सी जिसकी हमने नाम नहीं लिखे हैं है न? अगर आपको इदर क्रोकोडाइल लिखना है तो वो भी आप लिख सकते हो तो हमने लिखा है many things live in water like frogs, fish, wells, E, T, C पीछे, full stop तो ये वाला जो लेसन था हमारा इदर finish हुआ okay thank you students